Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम risk reward ratio one is to two या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ट्रेडर्स हम लोग उन stocks को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था कि आखिर उन stocks ने आज कैसा परफॉर्मेंस किया है। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था पिरामल इंटरप्राइजेस। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज ये हल्का सा ऊपर ओपनिंग दिया था, लेकिन जैसे ही ये अपने इस सपोर्ट को ब्रेक किया एक कंटिन्यूअस फॉल हम लोग को इसके अंदर होते हुए नजर आया है। तो इसके अंदर सक्सेसफुली हमारा टारगेट जो है वो अचीव हुआ है, लेकिन पर्सनली इसके अंदर मैं कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं कर पाया था क्योंकि ट्रेडर्स आप सभी लोगों को पता है कि मैं अपने ट्रेड्स को नौ बज के बीस मिनट के बाद ही प्लेस करता हूं और तब तक इसके अंदर बहुत ही बड़ा फॉल ऑलरेडी देखने के लिए मिल चुका था। आज के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था इंडिया मार्ट। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि हम लोग को एक शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और इजीली इसके अंदर हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ नजर आया है। तो I hope आप सभी लोगों ने इंडिया मार्ट के अंदर एक बेहतरीन प्रॉफिट आज जरूर जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था रिलायंस। रिलायंस के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था लगभग सवा ग्यारह के आसपास में। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट किया। अपने TELEGRAM CHANNEL पर मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि रिलायंस के अंदर अभी बहुत ही सुंदर सा हम लोग को बुलिश पेनेंट पैटर्न भी बनते हुए नजर आ रहा है लगभग एक बजे के आसपास में, और अगर ये 2540 को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली एक अच्छा Intraday मूव हम लोग को कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। और हम लोग देख सकते हैं कि जैसे ही ये अपने 2540 के लेवल को ब्रेक किया उसके बाद इजीली इसके अंदर भी हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी रिलायंस के अंदर कोई ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था हैवेल्स। हैवेल्स के अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था लगभग दस बज के पैंतालीस मिनट के आसपास में, और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत ही शानदार रीटेस्टिंग भी होते हुए नजर आया और फिर इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि लगभग वन डबल थ्री एट का हाई बनते हुए नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी हैवेल्स के अंदर कोई ट्रेड आज इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पर्सनली इसके अंदर मैंने अपना 50% क्वांटिटी वन डबल थ्री फोर के अराउंड में बुक किया था और बाकी बचे हुए रिमेनिंग क्वांटिटी को वन डबल थ्री जीरो के अराउंड में ही बुक करके इस ट्रेड से मैं बाहर निकल चुका था। आज के लिए मेरा आखिरी Intraday स्टॉक था हिंदुस्तान यूनिलीवर, जिसके अंदर आज हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिल पाया क्योंकि इसके अंदर कंटिन्यूअस फॉल होते हुए ही दिखा हम लोग को, जबकि हम लोगों ने इसके अंदर बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। तो कल के YouTube intraday analysis वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ पांच Intraday स्टॉक का एनालिसिस शेयर किया था, जिसमें से चार में आज हम लोग देख सकते हैं कि परफेक्ट एंट्री देखने के लिए मिला और साथ ही में चारों में हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ नजर आया है। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी जो एनालिसिस है उसके साथ साथ एक्यूरेसी भी पसंद आ रही होगी।
इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ट्रेडर्स बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन Intraday stocks को खोजने में। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं लाइव मार्केट में आप लोगों को Intraday अपडेट्स साथ ही मैं चार्ट एनालिसिस भी शेयर करता हूँ। आज ही मैंने इसके अंदर हीरो मोटो का जो चार्ट एनालिसिस है वो शेयर किया था लगभग नौ बज के अड़तालीस मिनट पर, जब इसके अंदर मुझको ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि एक परफेक्ट ब्रेकआउट हुआ, फिर ये बहुत ही अच्छी तरह से अपने इसी लेवल को रीटेस्ट करने के लिए गया और फिर इसके अंदर भी शानदार तरीके से हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिला है। तो अगर आप में से किसी ने भी हीरो मोटो के अंदर कोई भी ट्रेड आज इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, मुझे ये जानकर बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा। तो ट्रेडर्स कल के ही वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग जरूर TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिएगा और आज पूरे दिन जितने भी स्टॉक्स के अंदर मैंने कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था उन सब की जानकारी मैंने आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड किया है। साथ ही में जहाँ पर भी मैं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर रहा था उसकी भी जानकारी मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम यहाँ पर अपडेट कर रहा था। तो आई होप आप सभी लोगों ने इन सारे अपडेट्स का भरपूर फायदा उठाया होगा। तो ट्रेडर्स अब नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए कि क्या आप लोगों को इन अपडेट से कुछ भी फायदा हुआ है या फिर नहीं हुआ है। और ट्रेडर्स भले ही आज हम लोग देख सकते हैं कि पांच-पांच Intraday स्टॉक में हमारा टारगेट जो है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है, लेकिन मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है कि कभी भी आप लोगों को सारे के सारे Intraday stocks में ट्रेड इनिशिएट नहीं करना है। अगर आप लोग दो तीन Intraday स्टॉक में भी आज ट्रेड इनिशिएट किए होंगे तो एक बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट कर पाए होंगे। और यही सेम चीज आज मैंने लाइव मार्केट में भी किया था, जैसे कि पीईएल के अंदर आज ट्रेड लेने का कोई भी मतलब नहीं बनता था क्योंकि लगभग दो या तीन मिनट के अंदर ही ये बहुत ही ज्यादा नीचे जा चुका था। अब कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर एक रिवर्सल पैटर्न बन चुका है, तो ब्रेकडाउन आने के बाद डेफिनेटली एक फॉल हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। सिमिलर काइंड ऑफ एक्शन होते हुए यहाँ पर नजर भी आया, लेकिन इस मूव को पर्सनली मैं कैप्चर नहीं कर पाया। तो कभी भी इस चीज से हम लोग को फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। आप लोग जानते हैं कि इस चैनल पर जो भी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं उन सभी के अंदर हमारा जो टारगेट होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। जैसे कि आज इंडिया मार्ट के ही अंदर हम लोगों ने 26 पॉइंट्स का टारगेट अचीव किया है। साथ ही में हैवेल्स के अंदर भी अगर आप लोग देखें तो हम लोगों ने लगभग एक परसेंट का टारगेट एम करके रखा था और डेफिनेटली एक अच्छा खासा प्रॉफिट हम लोगों ने हैवेल्स के अंदर भी बुक किया है। तो कभी-कभी ट्रेडर्स जब हम लोग हायर टारगेट्स के लिए जाते हैं तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, लेकिन ट्रेडर्स आप लोगों को एक बात जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि हमारा जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है वो हमेशा वन इस टू टू का होता है। यानी कि अगर किसी ट्रेड में हमारा स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है तो उसको हम लोग बहुत ही इजीली अपने अगले ट्रेड में कवर कर सकते हैं, इनफैक्ट उससे ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो आई होप ट्रेडर्स आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी, इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा एसबीआई बैंक, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स इसके अंदर ऑलरेडी बहुत ही सुंदर सा मोमेंटम हम लोग को जनरेट होता हुआ नजर आ चुका है और अब ये कहीं ना कहीं अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में ट्रेड कर रहा है। तो इसीलिए अगर कल इसके अंदर ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिल जाता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को एसबीआई बैंक के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग एसबीआई बैंक को कल के लिए अपने रडार पर जरूर रखिएगा, क्योंकि इसके अंदर अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न भी हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। तो अगर कल ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो आप लोग डबल कंफर्मेशन के साथ इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। इसका जो लेवल्स है मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। कल के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा सिप्ला। सिप्ला के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पर हम लोग को बुलिश पेनेंट पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर हायर वॉल्यूम्स पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी हम लोग को बाइंग होता हुआ नजर आया है और अब यहाँ पर कहीं ना कहीं ये खुद को इसी ट्रायंगल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को सिप्ला के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग सिप्ला को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा, क्योंकि स्टॉक जो है वो ऑलरेडी एक अच्छे मोमेंटम में ट्रेड कर रहा है। और अगर ये नीचे आकर के अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग को सिप्ला के अंदर एक सेलिंग साइड का भी ट्रेड देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन वो थोड़ा सा रिस्की रहेगा। तो जो लोग हल्का सा रिस्क ले सकते हैं तो वही लोग डबल वन सेवन जीरो के नीचे में अगर सिप्ला फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम में क्लोजिंग दे देता है तभी आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। इनफैक्ट ये पिछले एक महीना से हम लोग देख सकते हैं कि ये इसी ट्रेंड लाइन पर आकर के सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा है और यहीं से इसके अंदर हमेशा बाउंस बैक भी होते हुए दिख रहा है। साथ ही में ये जो एनालिसिस है वो वन आवर के टाइम फ्रेम में है, तो इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग पेशेंसली वेट कीजिएगा एक प्रॉपर ब्रेकडाउन का, और जब ये प्रॉपरली अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगा उसके बाद आप लोग इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं और एक अच्छा खासा Intraday मूव आप लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा आइसर मोटर्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि ये इसी जोन पर आकर के बार बार रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आ रहा है और पिछले कुछ दिनों से ये खुद को इस रेक्टेंगल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर चुका है। तो ऐसे में मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि कल इसके अंदर हम लोग को आइदर साइड में ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर कल ये ऊपर में अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है, क्योंकि आज लास्ट सेशन में इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम भी हम लोग को देखने के लिए मिला है, तो उस केस में आइसर मोटर्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर कर सकते हैं। क्योंकि अगर कल यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिल जाता है, ये अपने डबल थ्री सेवन फाइव के लेवल को ब्रेक कर देता है, तो ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि इसका अगला जो रेजिस्टेंस है वो थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास में है। तो इसीलिए हमारा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो थर्टी फोर हंड्रेड का रहेगा और सेकेंड टारगेट हम लोग 3410 के आसपास तक के लिए जा सकते हैं। अगर मार्केट में अच्छा मोमेंटम रहता है तो इसके ऊपर का भी टारगेट्स हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आइसर मोटर्स को भी कल के लिए आप लोग जरूर अपने रडार पर रख लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मैं अपने आखिरी Intraday स्टॉक को डिस्कस करने से पहले चाहूँगा कि आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी भी आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो कल के लिए मेरा आखिरी Intraday स्टॉक रहेगा आईटीसी। आईटीसी के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बियरिश पेनेंट पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर आईटीसी अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, यानी कि इस ट्रायंगल पैटर्न का हम लोग को ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है, तो डेफिनेटली फिर एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग आईटीसी के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग आईटीसी को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा, क्योंकि इस सेक्टर के मैक्सिमम स्टॉक्स के अंदर हम लोग को आज एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ नजर आया है। अगर हम लोग बात करें हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी, जिसे हम लोगों ने आज के लिए अपने रडार पर रखा था, तो उसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही सुंदर सा यहाँ पर ये सपोर्ट जोन के आसपास में सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो कल ऐसे में अगर ये अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली इसके अंदर भी एक ट्रेड हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। वैसे तो मैं इस स्टॉक को आप लोगों के साथ शेयर नहीं करने वाला था, क्योंकि ऑलरेडी मैं आईटीसी को इस सेक्टर से आप लोगों के लिए पिक कर चुका हूं, लेकिन चूंकि अब इसका भी चार्ट एनालिसिस मैंने आप लोगों को शो कर दिया है तो आप लोग इसके भी लेवल्स को चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स आप लोगों को बस एक बात ध्यान में रखनी होगी कि इन दोनों में से सिर्फ एक Intraday स्टॉक में आप लोग ट्रेड इनिशिएट कीजिएगा और जिसके अंदर परफेक्टली आप लोगों को क्लोजिंग देखने के लिए मिल जाए एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में, उसी के अंदर आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिए, क्योंकि आईटीसी और हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर दोनों में एक साथ ही ट्रेड लेने का कोई भी मतलब नहीं है। इन दोनों के अंदर हम लोग को कल सिमिलर टाइप ऑफ एक्शन देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर एक में टारगेट अचीव होगा तो दूसरे में भी टारगेट अचीव होने के चांसेस नजर आएंगे। लेकिन अगर एक में हम लोग को साइडवेज मोमेंटम दिखता है और हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो फिर डेफिनेटली सेकंड वाले स्टॉक में भी हमारा स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। तो I hope traders आप लोग इस बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा और मेरा सेशन यही रहेगा कि जिस भी स्टॉक के अंदर आप लोग को प्रॉपर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल जाए उसी स्टॉक के अंदर आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। अगर कल लाइव मार्केट में मुझे कोई भी अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिलेगा तो उसकी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दूंगा, वो भी प्रॉपर रीजंस के साथ में। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ट्रेडर्स इन सारे स्टॉक्स के साथ साथ एक और Intraday स्टॉक के एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं जो पर्सनली मेरे रडार पर है और मैक्सिमम चांसेस है कि उसके अंदर कल अगर फ्लैट ओपनिंग होता है तो मैं ट्रेड इनिशिएट करूंगा, वो है अडानी पोर्ट्स। क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो चार्ट एनालिसिस है वो वन डे के टाइम फ्रेम पर है। ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है वो इसके लिए पहले बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा था, फिर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया था और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि कंटिन्यूअसली ये अपने इसी जोन को ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स अगर हम लोग इसको ध्यान से देखेंगे तो एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न भी इसके अंदर बनते हुए नजर आ रहा है। इसके अंदर ऑलरेडी आज एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल चुका है। साथ ही में अगर हम लोग इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करते हैं तो देख सकते हैं कि एक अच्छे खासे राइज आने के बाद में यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा कंसोलिडेशन भी हम लोग को देखने के लिए मिल चुका है। तो पर्सनली अगर कल अडानी पोर्ट हल्का सा फ्लैट ओपन होता है और 780 के लेवल को ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को इसके अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर सॉर्ट ऑफ फ्लैग पैटर्न हम लोग को बनते हुए दिख रहा है। तो इसीलिए अगर आप लोग चाहे तो इसे भी अपने रडार पर रख सकते हैं, अदरवाइज इसको आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स आई होप आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी और अगर आप लोग भी मेरी तरह Intraday stocks को खोजना चाहते हैं तो ये वीडियो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर में शो हो रही है इसे आप लोग चेक कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में आप लोगों को हर एक चीज़ के बारे में सिखाया हुआ है। ये वीडियो 45 मिनट की है। तो इसी के साथ ट्रेडर्स आज की अपनी इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।